हमने बलाक पेटे इसलिए बांदेया Вас यह एक हम इसलिए बंद किया जाएं कि ही फिस्ता शाटल हें को सिवती है उर्प सकताएं मेरे सप्राइक्पैर्ट्च आप कर दो मताएं क्योंकि हमारे स्कूल के साथ गंदे खोए हैं इनको बंद करवाया जाए मस्की में साथ को असलाम सलाम पाकिसान में होके मेजबान साज़ा गोरी नाजरीन मैं सिर्वालाबाद नियू कॉर्मर्ट स्कूल सिस्टम में माजूद हूँ तो कि दौध कुलोड दो जारागारा से यहां पर स्कूल के साथ की गंदे डिस्पोजल पंप बनाएगे जितने भी M.I.S. अजरा अजरा अब तो यहां पर पंजाब के अंदर और केपी के अंदर दो वुजिय अलाम में हमाएगे मैं जब स्कूल में पहुंचा तो यहां पर मैं चुशें यहां पर स्कूल में अंधि इस्कूल की जो इन्त rh değildi MAT seasons भी शुर्माइ में बादे हैं बनते हैं अभी सेद मुसम रदा नक्वी साब यहां की जजामिया है यहां के बच्चे हैं आप अंफलर्ट दे सकते हैं पीछे लिखा हुआ है वो उन से अपील कर रहे हैं कि खुदारा दोज़ तईस में हमारी इन गंदे डिस्पोजल से जान चुड़वाएं जी मैं यहां जैसे आप बच्चों को देख सकते हैं तो यह एकचली हमारी तरफ से नहीं है यह बच्चों की तरफ से है अगर सिर्फ हम ही होते तो शायद सबर करकर बैठ जाते लेकर बच्चों को चूंके इस सारी तकलीफ का सारी गंदी इनवायर्मेंट का जो हकूमत ने दे रखी है नई नसल को साब का हकूमत ने और ये जो निया पाकिस्तान बनने को जा रहा है उसको बद्बू के अंदर बैठने पर बैठ कर पढ़ने पर मजबूर किया जा रहा है तो ये आज का जो इतजाज है वो इन स्टूडेंट्स की तरफ से है लड़कियों की तरफ से है पीछे कि आपको बताती चलूं के यहां पर सिर्फ क्रिस्ट्टन बच्चे ही नहीं यहां पर मुस्लिम गरीब बच्चे मसीफी बच्चे पढ़ते हैं और मैं समझती हूं के जितना यह पर जो फैकल्टी है स्कूल के अंदर वह फिकर मन्द है उतना ही हकूमत को भी होना चाहिए अब जैसा के न्यू वजीर आला जो आ चके हैं निग्रान वजीर आला तो हम उनसे यह बरपूर अपील करते हैं कि खुदारा अगर किसी और ने यह नजरे थानी नहीं की तो वो जरूर करें और यह पाकिस्ता का हसता खेलता मुस्तक्मिल जो है वो बचाने की कोशिश करें तो यह हमारी हम्बल रिक्वेस्ट है नियू वजिरियाला से अच्छा मैंने देखा कि आज बच्चे जब पढ़ने शुरू कर दिया है तो क्या ये बच्चे क्या कहा चा रहे हैं कि हम किस तरह अच्छा महतरम जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये जो रिबन बांदे हुएं ये बलैक कलर में हैं तो बलैक कलर जो है वो सोग का और परेशानी का व्यू देता है और तासरा देता है तो अच्छली बच्चे अब बहुत कुछ कह चुके हैं तो वो इसको बांद कर पढ़ते है हैं वो जह जाहर करना चाहते हैं कि हमाँ पाकिस्तान जो है कोई ग्रीनरी नहीं दे रहा है उल्टा के वो हमें गंदे गंदगी दे रहा है तो चाहिए तो ये था कि जब यह बड़े बड़े धो कांपिस तो पर स्टूड़न्स पड़ रहे हैं और तालीम हास्लDam तो कोई अच्छी इंवाइर्मेंट्स पास होती कोई अच्छी चीज बान जाती लेकं चूंके उन्होंने गंदे घूम बना दिये हैं अब वह ब्लैक पट नहीं बान देंगे ग्रीन पट यहां तो नहीं बान देंगे ना जी ना आधरी आप सुन सकते हैं कि यहां पर एन उसी भी कैं और जब यहां पर एजूकेशन फ्री मिल रही है तो वासा यहां पर गंदी हवा गंदी पॉलीशन फ्री दे रहा है इन बच्छों को यह मसूम बच्चे जो हैं सराप इतजाज हैं और निगरान वजी अला जो हैं मुसर रदा नक्वी साहब उनको भी अपील कर रहे हैं और इतजाजन पटियें बांद कर यहां पर खड़े हैं तो मैं यहां पर जो कुछ दूसरे भी सर यह बदेगा कि क्यों बच्चों ने भी देखें सबसे पहले मैं एक स्वाल करना चाहता हूं जो हमारे अभी के मजुदा निगरान वजीर आला है मौसन साहब हैं क्या वो एक द इस पहले यह बिल्कुल जियाती हुई जा रही है और पिछले तीन-चार सालों में मुकम्ल जियाती हम निशाना बन रहे हैं जो के बहुत बहुत गलत बात है तो मेरी अपील है मौसन साहब से के इस पे नजरसानी की जाए और जो साहब का हकूमत थी और गरचे वो नई इस खुदारा आए इन बच्चों का आठ नो सो जिसमें ना सिर्फ क्रिस्टिन बच्चे बलके मुस्लिम बच्चे जो के फ्री एजूकेशन हासल कर रहे हैं तो उनका मुस्तक्बिल को तरीक ना किया जाए और याज बच्चे इसी काले रंग को मजबूर है इस बात से कि हम काले वजिराज सबसे गुजारिश है कि प्लीज इस पे नजरसानी करें और हमारे बच्चों को अच्छा मुस्तक्बिल अता करें जी सरा आप पते हीएगा कि इतिजाज का क्या मकसद है करने का जी हमारा मेरे ख्याल में हमारा सिर्फ कसूर इतना है कि यहां पर गरीब बच्चे पढ़ते होते हैं तो यह हम कितने सालों से इस परेशानी के साथ चल रहे हैं तो अब तक यह मसला हाल लो चुका होता है तो अभी जो निगरान वजीर आला है मुस्तर रजा नक्वी साब उनसे गुजारिश यह है कि अपने मुखसर दोरे हकूमत में कोई ना कोई ऐसा काम क कर जाएं कि दुनिया उनको याद रखे कि इन चोटे चोटे बच्चे जो गंदे महौल में पढ़ रहे हैं उनके लिए उनके लिए एक काम किया था तो यह उनके लिए एक यादगीरी हमारी रहेगी और हम बड़े अरसा से इतजाज कर रहे हैं और साबका हकूमतों ने हमा हमारे हाक में हो चुका हुआ है उस पर भी अमल दरामत करवाया जाए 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 नादरीन सुन सकते हैं कि वाके ही कुरानी जो वफाक साबका हकूमते गई हैं उनके सर पर जूं तक नहीं रहेंगी लेकिन ये जो नया सैटप आया है निगरान सैटप आया है उन्होंने न पाकस्तानी कौम के बच्चे जो पढ़ रहे हैं मसी कौम के बच्चे पढ़ रहे हैं मुस्लिम कम्यूंटी के बच्चे पढ़ रहे हैं वो यहां पर फ्री एजुकेशन हासिल करें हैं सर एक्चुली यहां पर जब एजुकेशन का सिस्टम है चुके तो जब लेक्चर्स ल मार हुजाते हैं. उसके reviewed ऐसा लाजमी कि हैं. और उनके परेंट्स को बुलाया जाता है कि ये चुट्यां क्यों कर रहे ह्या है? तो वो कहते हैं कि environment की वज़ा से जो है इनके ऊपर काफी मन्फी असरात पर रहे हैं, की सहत पर. तो इसलिए हम हमें चाहिए कि हम एजुकेशन की रिस्पेक्ट करें क्योंकि एक एजुकेशनल इदारा है तो यहां पर जो है इस तरह का सैटप नहीं होना चाहिए कि गंदगी भी साथ है और साथ ही एजुकेशन का निजाम चल रहा है तो लहाजा बच्चों के लिए प्ले ग्राउंड था और प्ले ग्राउंड को हटा के वहां पर जो है जी डिस्पोजल बना दिया गया है जबके यहां पर इसका काम ही नहीं है कोई यह एजुकेशनल इदारा और यहां पर बच्चों के खेलने के लिए एक जगाए है और अगर बच्चे खेलें के नहीं तो उनकी फिजिकल जो ग्र बोट जो है वो हासिल कर सके यह भी साबत आएगा कि मजूदा जो निगरान वजिरला बने उनको पील करना चाहरी हैं मैं उनसे यह कहना चाहरी हूं कि इलम का मतलब होता है रोशनी नूर फलाना और यह हमें तरीकी में लेके जा रहे हैं जैसा कि अब देख रहे हैं कि हमारी जितनी भी बेटी हैं और बेटी हैं उन्होंने ये काले रंग का रिबन बांद लिया है इसका मतलब यह कि अकलियती कोम को यह पाकिस्तान का मुस्तक्बिल है यह जितनी भी लड़की और लड़के हैं यह सब पाकिस्तान का मुस्तक्बिल है यह सिरफ एकलियती मुस्तक्ब को नूर की मानदी रखा जाए तो बहतर है और इन बच्चों और बच्चियों को मजीद पढ़ने के और अच्छा महौल प्रवाइड किया जाए ताकि वो अच्छे तरीके से यूनिवस्टीज में कॉलिजिज में जाके अपनी तलीम को कंटीन्यू रखके पाकिस्तान के मुस यह कौम की बच्चियों तो मैं दुमक्वास करती हूं कि इन बच्चे और बच्चियों का अवाद हकोमत्स्रेक ने बलकि थे एक रूंसक्गी चाहा और उनको रोश्री करने की मुकमल तोऔर प्रकोशिश की जाए, बल्कि उसको देखाना जाए, सुनाना जाए, उस पे मुकमल कोशिश की जाए, इसको खत्म किया जाए. जी नादरीन जिस आप सुन सकते हैं कि नियों की रोश्री को पहला रहा है लेकिन जो यहां का वासा है वो बच्चों के मुस्तक्बिल पर तालीम पर तारीशी डाल रहा है यानि कि अंधेरे की तरफ दखेल रहा है अब टीचर ने भी बताया है कि बच्चे इस महौल में कुछ ऐसे हैं कि आए दिन वो चुटियें भी कर लेते हैं और बच्चों के पेरेंट्स हैं वो यही कहते हैं कि बच्चे बिमार होगे बच्चों को नजला लग गया जुकाम लग गया क्योंकि यहां कनवायर्मेंट के ह हवा फरी नाद है बलके इन बच्चों को पढ़ने दें क्योंकि यह पढ़ेंगे और अच्छा मुस्तक्बिल बनाएंगे और मुल्के पाकिस्तान का नाम रुशन करेंगे क्योंकि नियू कॉन्वर्ट स्कूल सिस्टम जो है एक अच्छा इदारा है और बहतरी इदारा रह पाकिस्तान के जितने बच्चे जो इलम हसल नहीं कर सकते उनके लिए ये अच्छा सिस्टम चला सके जितने बच्चे तालीम हसल करेंगे मुल्क पाकिस्तान का नाम रुशन करेंगे जी नादरीन जिससरा आपने सारी इंतिजामियां से मैंने बाचीत की है कि यहाँ पर इस वक्त नियू कॉर्वनेंट स्कूल सिस्टम के अंदर जो बची हैं और बचे हैं वो इतिजाजन पटियें बांद कर काले रंगी और क्लास में बैठ कर अपनी एजूकेशन हसल कर रही ह गूए और जब तक पटे हम इस तरह बांता है जब तक कोंभिन के फारक नहीं होगे तो कुछ बक्रची हैं या बैठी हुई हैं बैठा ये पटे कुयों बांद की बैठी हुई है आपने ओ। तब तक हम अहतिजाज ने ये पटी नहीं खोलेंगे क्योंकि हमें पढ़ना है मरना नहीं हमने इसलिए पटी बांद के अहतिजाज कर रहे हैं जी नाधरीन आप दे सकते हैं कि यहां पर हमारी قوم की बेटी यह पढ़ रही हैं अब पूरी क्लास ने सकते हैं, आप मेरा सामने, कि ये सारी बच्चियों ने पटी में बंद you commuting, हर बच्चे बंद II हुई है, ये एक ऐच्चा इतिजाज respect किया जा रहा है, सिर्फ इस वज़ाए सबंग्याँ ये host वे पूह पने, ये गंदे zr स्पोसर में गांगे और हम स्कूल से पढ़ सके नाजरीन देखें हर बच्ची जो है यहां पर जो मसी कौम की बैटी बैटी हुई है वो यही कह रही है कि हम इतिजाजन ये काले कपड़े बांद कर बाजू के अपर इतिजाजन बैठें हुए हैं कोई भी कौम अगर किसी भी तरीके से इतिजाज क तक जो कौम अभी तक बंद नहीं हुए हमें चाहते हैं कि शायद हमारी पटिये देखकर हमारी जो पंजाब गवर्मिंट है वो कुछ रंग ले आए क्योंकि निगराहन सेट आप आ चुका है जी बैटा ये काली पटी क्यूं बांद हुए हैं हमने ये ब्लैक पटिया इसल चाहत गंडे को हैंने बंद कराया जाए हैं जब चलता है तो हमें, हमसे पढ़ा नहीं जाता, यह बचों की अपील है, और मैं यहाँ पर बच्ची ओसे भी बाचित कर रहा हूं, हमारी यहाँ पर पाकसानी कौम की जो बच्ची हैं, मसी कौम की बेटी हैं, वो यहाँ पर एजूकेशन हसल कर रही हैं, तो मैंने आपको प कर दो कर दो